नमस्कार, दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूँ स्वाति ढलवेज। इस Bulletin में आज बात होगी अविश्वास प्रस्ताव पर आंकड़ों के गणित की, 2019 से पहले विपक्ष की बड़ी अग्नि परीक्षा की। जानेंगे कि मॉब लिंचिंग पर आखिर कब तक मौन रहेगी सरकार, लालू की जान के पीछे क्यों पड़ी है बीजेपी, और आखिर में बात सौ रुपए के नए नोट की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। लोकसभा में टीडीपी के अविश्वास प्रस्ताव पर कल होगी चर्चा। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी प्रस्ताव के दौरान लोकसभा में देंगे भाषण। कांग्रेस ने फिर लोकपाल बैठक का किया बहिष्कार। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मल्लिकार्जुन खड़गे बोले, कांग्रेस को मिले विपक्ष का दर्जा। एयरसेल मैक्सिस डील मामले में बढ़ी पूर्व गृह मंत्री पी चिदम्बरम की मुश्किलें। सीबीआई ने चिदम्बरम और उनके बेटे कार्ति के खिलाफ दाखिल की चार्जशीट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात के बाद केरल के सीएम पी विजयन ने जताई निराशा। कहा, जो मदद की उम्मीद थी वो पीएम से नहीं मिली। मध्य प्रदेश की सियासत में किस्मत आजमाएगी समाजवादी पार्टी। अखिलेश यादव ने किया ऐलान, आगामी विधानसभा चुनाव लड़ेगी सपा। और गिरावट के साथ बंद हुआ शेयर बाजार। बाईस दशमलव दो एक अंकों की गिरावट के साथ सेंसेक्स छत्तीस हजार तीन सौ इक्यावन पर बंद। तेईस दशमलव तीन पांच अंकों की गिरावट के साथ निफ्टी दस हजार पाँच सौ सत्तावन पर पहुंचा। सुर्खियों के बाद अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। संसद के निचले सदन लोकसभा में शुक्रवार को टीडीपी के अविश्वास प्रस्ताव पर बहस होगी, लेकिन चर्चा से पहले सरकार के खिलाफ और पक्ष में नंबरों का गणित शुरू हो गया है। इसको लेकर कल कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी ने कहा था कि हमारे पास पर्याप्त संख्या बल है। वहीं अब केंद्रीय मंत्री अनंत कुमार ने सोनिया गांधी पर हमला बोलते हुए दावा किया कि सदन में सरकार को कोई खतरा नहीं है। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पास होगा या नहीं होगा, सरकार के खिलाफ कौन-कौन वोट देगा, मोदी सरकार गिरेगी या नहीं गिरेगी, इन तमाम सवालों के जवाब हमें कल मिल सकते हैं, क्योंकि लोकसभा में कल अविश्वास प्रस्ताव पर बहस होगी। लेकिन उससे पहले आज सरकार की तरफ से केंद्रीय मंत्री अनंत कुमार ने दावा किया है कि मत विभाजन में सरकार को 314 सांसदों का समर्थन मिलेगा। इतना ही नहीं, उन्होंने तो यह भी कहा कि अकाली दल से लेकर तमाम सहयोगी उसका साथ देंगे। यहाँ तक कि शिवसेना ने भी अब सस्पेंस खत्म करते हुए सरकार के साथ जाने की बात कही है। साथ ही शिवसेना ने अपने सांसदों को व्हिप भी जारी किया है। ऐसे में अब सरकार को उम्मीद है कि उन्हें सहयोगियों के साथ साथ एनडीए के बाहर के दलों से भी पूरा समर्थन मिलेगा। इस दौरान जहां अनंत कुमार ने सरकार को किसी भी तरह का कोई खतरा ना होने की बात कही, तो वहीं उन्होंने कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी पर भी हमला बोला। उन्होंने कहा कि सोनिया गांधी का गणित ही खराब है। दरअसल कल सोनिया गांधी से पूछा गया था कि क्या आपके पास नंबर है, अविश्वास प्रस्ताव पर आप हार जाएंगी। इस पर उन्होंने विपक्षी एकता की ताकत को दिखाते हुए कहा कि कौन कहता है कि हमारे पास संख्या बल नहीं है। आपको बता दें कि निचले सदन में फिलहाल 535 सदस्य हैं। ऐसे में सरकार को दो सौ अड़सठ सदस्यों के समर्थन की जरूरत है, जबकि वर्तमान में लोकसभा में एनडीए के सदस्यों की संख्या 313 है। ऐसे में साफ है कि सरकार का पलड़ा ज्यादा भारी है।
इसलिए शायद सरकार कह रही है कि 314 सांसदों के साथ जीत हासिल करेंगे, जिसमें लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन का मत भी शामिल होगा। लेकिन कल किसके दावे की जीत होती है, किसका गणित ज्यादा सटीक बैठता है, ये देखना दिलचस्प होगा। DB Live की रिपोर्ट। टीडीपी का यह अविश्वास प्रस्ताव न सिर्फ मोदी सरकार के लिए चुनौती है, बल्कि विपक्ष के लिए भी एक अग्नि परीक्षा है, क्योंकि अविश्वास प्रस्ताव के जरिए ही विपक्ष की एकता को परखा जाएगा, साथ ही महागठबंधन का भविष्य भी तय किया जाएगा। अगर कल तमाम विपक्षी एक साथ आ गए तो 2019 में महागठबंधन बनना तय है, लेकिन अगर दल बदल का खेल चला तो महागठबंधन पर भी प्रश्न चिन्ह लग जाएगा। 2019 लोकसभा चुनाव से पहले महागठबंधन को अमली जामा पहनाने की कोशिशें चल रही हैं। तमाम दल दावा कर रहे हैं कि हम साथ हैं, लेकिन इस एकता को अभी कई अग्नि परीक्षाओं से होकर गुजरना होगा। इस विपक्षी एकता की सबसे बड़ी परीक्षा कल ही सदन में होने वाली है, जहां अविश्वास प्रस्ताव पर सरकार और विपक्ष का आमना सामना होगा। एनडीए के घटक दल एकता की ताल ठोक रहे हैं। अकाली दल, एलजेपी, रालोसपा सबने एक साथ आने का दावा किया है। कहा जा रहा है कि 314 सांसद सरकार के साथ है। वहीं विपक्षी पार्टियां भी दावा कर रही हैं कि हम साथ साथ हैं। टीडीपी के अविश्वास प्रस्ताव को कांग्रेस, सपा, टीएमसी, आपने समर्थन दिया है। विपक्षी दलों की संख्या 222 बताई जा रही है। इनमें कांग्रेस के तिरसठ, अन्ना द्रमुक के सैंतीस, तृणमूल कांग्रेस के चौंतीस, बीजद के 20, तेदेपा के 16 और टीआरएस के 11 सदस्य शामिल हैं। आंकड़े तो यही बयां कर रहे हैं कि सरकार पर संकट कम है, लेकिन विपक्ष इस प्रस्ताव को लाकर अपनी ताकत दिखाना चाहता है। अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग 2019 के लिए एकजुटता साबित करने का मौका है। रणनीतिकार मान रहे हैं कि अविश्वास प्रस्ताव पर मत विभाजन के वक्त जो पार्टियां साथ रहती हैं, भविष्य में उन दलों को साथ लाने की कोशिश की जा सकती है। ऐसे में एनडीए सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव विपक्षी दलों के लिए एक अच्छा अवसर है। समान विचारधारा वाली विपक्षी पार्टियां सरकार के खिलाफ इस मौके का पूरा फायदा उठाएंगी, ताकि लोकसभा के लिए गठबंधन की नींव रखी जा सके। अब कौन सरकार पर अविश्वास जताकर विपक्ष का विश्वास जीतता है, इस पर सभी की निगाहें टिकी हैं। DB Live की रिपोर्ट। अविश्वास प्रस्ताव पर सरकार दावा कर रही है और विपक्ष अपनी ताल ठोक रहा है। अब अविश्वास प्रस्ताव की जंग कौन जीतता है और कौन हारता है, ये कल साफ हो जाएगा। लेकिन इस जंग के बीच अब तक ये साफ नहीं हो पाया है कि मॉब लिंचिंग पर मोदी सरकार क्या कदम उठा रही है। आज विपक्ष के विरोध के बाद लोकसभा में केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने बयान तो दिया, लेकिन इतने बड़े मुद्दे को उन्होंने महज पांच मिनट के भाषण में ही खत्म कर दिया।
लेकिन राज्य सरकारों की यह जिम्मेदारी बनती है कि राज्य सरकार इस प्रकार की जो भी घटनाएं होती हैं उस पर जो है प्रभावी वह कार्रवाई करें।
पिछले चार साल में मोदी सरकार के राज में सत्तानवे फीसदी मॉब लिंचिंग की घटनाएं बढ़ी हैं, लेकिन फिर भी केंद्रीय मंत्री कहते हैं कि हम कार्रवाई कर रहे हैं। पिछले एक महीने में करीब सौ मौतों के आंकड़े सामने आ चुके हैं, लेकिन गृह मंत्री सदन में केवल पाँच मिनट का भाषण देकर शांत हो जाते हैं। जनता जानना चाहती थी कि सरकार ने क्या कदम उठाए, भीड़ के कहर पर कैसे काबू पाया जाएगा, कैसे लोगों को भीड़ के प्रहार से बचाया जाएगा।
लेकिन राजनाथ सिंह ने कुछ नहीं बताया। वो तो केवल यह कहकर शांत हो गए कि लोकतंत्र में हिंसा बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
लिंचिंग की घटनाएँ पहले भी होती रही हैं, लेकिन लिंचिंग की घटनाओं में जो भी हताहत होते हैं, जो भी मारे जाते हैं, वह निश्चित रूप से किसी भी सरकार के लिए एक चिंता का भी विषय हो सकता है।
केंद्रीय मंत्री के भाषण को सुनकर ऐसा लगा कि वो केवल दुख प्रकट करने और पिछली सरकारों को कोसने आए थे। इस बयान को सुनकर विपक्ष भड़क उठा। कांग्रेस सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया ने मांग की कि सरकार बताए कि भीड़ को रोकने के लिए क्या कुछ किया गया, लेकिन राजनाथ सिंह ने इस पर कोई बयान नहीं दिया, जिसके बाद कांग्रेस ने वॉकआउट कर दिया। DB Live की रिपोर्ट। बुनियादी मुद्दों का जवाब नहीं मिल रहा, सरकार गोल गोल घुमा रही है। गृह मंत्री पिछली सरकारों को कोस रहे हैं, अब मॉब लिंचिंग पर जवाब दे तो भला कौन दे। वैसे आरटीआई एक्ट के जरिए हर मुद्दों पर हमें जवाब मिल जाता था, लेकिन अब सरकार उसमें भी संशोधन की तैयारी कर रही है। आज आरटीआई एक्ट में संशोधन बिल को राज्यसभा में पेश किया गया। सरकार का कहना है कि इससे अधिकार मजबूत होंगे, वहीं विपक्ष इसका विरोध कर रहा है। संविधान को बदलने की बात कहने वाली मोदी सरकार की नजर अब आरटीआई पर टिकी है। सरकार इस कानून में बदलाव करने की तैयारी में है। संशोधन बिल के मुताबिक मुख्य चुनाव आयुक्त, सूचना आयुक्तों, राज्य के मुख्य सूचना आयुक्तों और आयुक्तों के वेतन, भत्ते और सेवा शर्तें केंद्र के निर्देश पर तय हो सकती हैं। इसमें यह भी कहा गया है कि केंद्र और राज्यों दोनों जगहों के सूचना आयोग पाँच साल की बजाय केंद्र सरकार के निर्देश के आधार पर तैनात होंगे। लेकिन वहीं विपक्ष और आरटीआई कार्यकर्ता इसका विरोध कर रहे हैं। इसकी मुख्य वजह यह है कि केंद्र सरकार ने इस बात को सार्वजनिक नहीं किया कि आखिर वो आरटीआई कानून में क्या संशोधन करने जा रही है। दरअसल संशोधन विधेयक के प्रावधानों को ना तो सार्वजनिक किया गया है और न ही इस पर आम जनता की राय ली गई है। नियम के मुताबिक अगर कोई संशोधन या विधेयक सरकार लाती है तो उसे संबंधित मंत्रालय या डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर सार्वजनिक किया जाता है और उस पर आम जनता की राय मांगी जाती है। कार्यकर्ताओं और विपक्ष का मानना है कि आरटीआई के जरिए सरकार की नाकामियों की पोल खुलती है, इसीलिए सरकार अब इस कानून को कमजोर बना रही है। आरजेडी, सीपीएम और सीपीआई ने इस संशोधन को लेकर सड़क से लेकर संसद तक सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने का फैसला किया है। वहीं आज कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी ट्वीट कर बीजेपी पर हमला बोला, हर भारतीय को सच जानने का अधिकार है। बीजेपी लोगों से सच्चाई छुपाने में यकीन रखती है और चाहती है कि जनता सत्ता में बैठे लोगों से सवाल ना करे। आरटीआई एक्ट में प्रस्तावित संशोधन इसे बेकार बना देंगे। इसका हर भारतीय को विरोध करना चाहिए। आपको बता दें कि सूचना का अधिकार कानून 12 अक्टूबर 2005 को लागू हुआ था। यह कानून भारत के सभी नागरिकों को सरकारी फाइलों, रिकॉर्ड्स में दर्ज सूचना को देखने और उसे प्राप्त करने का अधिकार देता है। सतर्क नागरिक संगठन की रिपोर्ट के मुताबिक हर साल लगभग 60 से 80 लाख लोग सूचना का अधिकार अधिनियम का इस्तेमाल करते हुए जानकारी के लिए आवेदन करते हैं। लेकिन अब सरकार इसमें बदलाव करने जा रही है, जिसे लेकर जंग छिड़ी हुई है।
DB Live की रिपोर्ट। देश के हर नागरिक को सूचना का अधिकार है, लेकिन मोदी सरकार है कि इसे भी बदलने जा रही है, जिस पर सियासत तेज हो गई है। खैर, अभी तो राजनीति लालू प्रसाद यादव की जमानत को लेकर भी तेज है। BJP से लेकर जेडीयू तक आरजेडी सुप्रीमो की जमानत को रद्द किए जाने की मांग कर रहे हैं। इनका कहना है कि लालू स्वास्थ्य लाभ के सहारे राजनीतिक हित साधने में जुटे हैं। इस पर लालू के छोटे बेटे तेजस्वी यादव ने सुशील कुमार मोदी पर जोरदार हमला बोला है। दरअसल चारा घोटाला मामले में जेल की सजा काट रहे लालू यादव खराब तबीयत की वजह से इन दिनों जमानत पर बाहर हैं। लालू से मिलने के लिए कई सियासी दलों के नेता उनके घर पहुंच रहे हैं। पिछले दिनों कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव अशोक गहलोत ने लालू से उनके पटना आवास पर मुलाकात की थी, जिसकी तस्वीरें Social मीडिया पर वायरल भी हुई थी। वहीं अब तेलुगु देशम पार्टी के तीन सांसदों ने लालू से मिलकर राजनीतिक बातचीत की है, जिसकी तस्वीरें भी सामने आई हैं। इन्हीं तस्वीरों ने BJP से लेकर जेडीयू की बेचैनी बढ़ा दी है। पार्टी को लग रहा है कि बीमारी के बहाने लालू रणनीति तैयार कर रहे हैं, इसलिए उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने सीबीआई से लालू की जमानत को खारिज करवाने की मांग की है। उन्होंने आरोप लगाया कि लालू यादव राजनीतिक गतिविधियों में हिस्सा लेकर जमानत की शर्तों का उल्लंघन कर रहे हैं, इसीलिए उनकी जमानत याचिका को रद्द किया जाना चाहिए। डिप्टी सीएम की इसी मांग पर लालू के छोटे बेटे तेजस्वी यादव का गुस्सा भड़क उठा। उन्होंने कहा कि बिहार सरकार को राज्य के विकास की चिंता नहीं है, बल्कि वह लालू यादव की जान के पीछे पड़े हैं। तेजस्वी ने पूछा कि सुशील कुमार मोदी को क्यों डर लग रहा है? क्या सुशील कुमार मोदी नहीं चाहते कि आरजेडी अध्यक्ष ठीक हो? वहीं इस दौरान उन्होंने सफाई देते हुए यह भी कहा कि लालू यादव ने एक भी पॉलिटिकल मीटिंग नहीं की है। वहीं तेजस्वी ने सुशील कुमार मोदी से इस तरह का बयान देने पर माफी मांगने की मांग भी की है। DB Live की रिपोर्ट। बिहार में आज एक बार फिर आरजेडी और जेडीयू में जंग तेज हो गई। अब ये कब तक खत्म होगी, ये देखने वाली बात होगी। वैसे इंतजार तो किसानों की हड़ताल खत्म होने का भी है, लेकिन वो इतनी जल्दी खत्म नहीं होती नजर आ रही। महाराष्ट्र में दूध उत्पादकों के आंदोलन का आज चौथा दिन है, लेकिन इनका गुस्सा शांत होने की बजाय दिनों दिन और बढ़ता जा रहा है। प्रदेश भर में आज आंदोलनकारियों ने परिवार समेत अपने जानवरों के साथ मुख्य मार्गों पर चक्का जाम लगा दिया। स्वाभिमानी किसान संगठन के नेतृत्व में किसान समेत दूध उत्पादकों ने पिछले चार दिनों से सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला हुआ है। किसान दूध की सप्लाई को रोक सड़कों पर उतरे हुए हैं, लेकिन बावजूद इसके सरकार के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। सरकार की बेरुखी से किसानों का गुस्सा और भड़क गया है। आज तो किसानों ने बुल्ढाना जिले के डोन गांव में एक गधे को दूध से नहलाकर अनोखा प्रदर्शन किया। इतना ही नहीं, वाशिम के जुल्का गांव में भी भैंसों को दूध से नहलाया गया। कई जगह तो किसानों ने दूध ले जा रहे वाहनों को भी रोका और दूध सड़कों पर उड़ेल दिया। अमरावती, पुणे, नागपुर, कोल्हापुर में भी किसान सड़कों पर उतरे। स्वाभिमानी संगठन के नेता शेट्टी का कहना है कि हमने सभी किसानों से सड़क पर उतरने को कहा, क्योंकि सरकार कोई ध्यान नहीं दे रही, इसलिए आंदोलन उग्र होता जा रहा है। दूध का नुकसान हो रहा है, किसान दूध को बहाकर अपना प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन सरकार बचाने के लिए कुछ नहीं कर रही। ऐसे में देखना होगा कि अन्नदाता की जिद के आगे कब तक सरकार झुकती है।
DB Live की रिपोर्ट। और Bulletin के आखिर में अब जान लेते हैं कि सौ रुपए का नया नोट कैसा दिखता है। पचास, दो सौ और पाँच सौ रुपए के नए नोट के बाद अब भारतीय रिजर्व बैंक जल्द ही सौ रुपए का नया नोट लाने वाला है। आरबीआई ने नोट की एक तस्वीर भी जारी की है। सौ रुपए का ये नया नोट बैंगनी रंग का है। यह महात्मा गांधी सीरीज में जारी होगा। साथ ही इस पर वैश्विक धरोहर में शामिल गुजरात की ऐतिहासिक रानी की बाव की झलक भी देखने को मिलेगी। नोटबंदी के बाद से ही देश में नोटों के बदलने की प्रक्रिया तेज हो गई है। नोटबंदी के दौरान आरबीआई ने 500 और 1000 रुपए के पुराने नोट बंद कर 500 रुपए का नया नोट जारी किया था। इसके बाद 200 रुपए, 50 रुपए और 10 रुपए का नया नोट भी बाजार में आया। वहीं अब 100 रुपए का नया नोट जारी होने वाला है। ये नोट कैसा होगा, इसकी एक तस्वीर भी सामने आई है। यह नोट 100 रुपए के मौजूदा नोट से छोटा और 10 रुपए के नोट से बड़ा होगा। नए नोट में देवनागरी में 100 लिखा हुआ है। नोट के केंद्र में महात्मा गांधी की तस्वीर है। छोटे अक्षरों में आरबीआई, भारत, इंडिया और 100 लिखा हुआ है। नोट के दाईं तरफ अशोक स्तंभ भी है। आरबीआई सूत्रों का कहना है कि सौ रुपए के नए नोट के बाजार में आने के बाद पुराने नोट भी चलन में रहेंगे। इस नोट के डिजाइन को अंतिम रूप मैसूर की उस प्रिंटिंग प्रेस में दिया जा रहा है, जहां 2000 के नोटों की छपाई होती है। इसकी छपाई का काम पूरा होने के बाद इन नोटों को जल्द ही मार्केट में उतार दिया जाएगा। DB Live की रिपोर्ट। तो बड़ी खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन ताज़ा खबरें जानने के लिए लॉग इन करें DB live डॉट टीवी। नमस्कार।